आज तेल के पूरती ना हो रही है यहाँ पर टंपो की 10-20 रुपए हम सवारी डोनी पड़ रहे हैं क्या करें फिर मजब यहाँ 31 रुप से आप चल पा रहे हैं जी दस दिन बाद आजा पाएं? दस दिन बाद हर्याना की नू में धीरे धीरे ही सही जो रौनक है वो लोट रही है होडल चोक पर आप खुली हुई दुकानों से अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से इस वक्त नू के अलग-अलग इलाकों में कुछ ऐसा ही आपको देखने को मिलेगा जो दुकाने हैं आप आम तोर पर देख सकते हैं कि किस तरह से एक्ता दुका दुकाने खुल रहे हैं लेकिन अलग-अलग बाजारों के अलग-अलग हाल हैं जहां पर कुछ समविधन शील इलाके हैं वहाँ पर अभी भी दुकाने बंद हैं लेकिन जादा तर आपको बता दूं कि 31 जूलाई को जब ये घट पुलिस प्रशासन उसकी लगातार नजर बनी हुई है और इलाके में अभी भी आप देख पाएंगे कि रैपिड एक्शन फोर्स के जो जवान हैं जो गारियां हैं वो मौझूद हैं ऐसे में किसी भी स्थिती से निपटने के लिए जो तमाम पुलिस प्रशासन और अमला है अभी भी पेडनात है इन सब के बीच आपको साफ तोर पर बता देएं भाईया कितने दिन बाद आप इस तरह से चल रहे हैं यहां 31 से अब चल पार हैं जी 10 दिन बाद आ जा पाएं ऑगां कहां से आ आ पार हैं किसी इलाके से बड़कली से आ रहे हैं अभी आस पास दिख अभी जो इस्तिती है आप कहां पर जा रहे हैं तावडू क्या वहां पढ़ते हैं आप जॉब करते हैं तो कितने दिन बाद आप जॉब पर जा रहे हैं जी सम्तिंग दस-पंदर दिन बाद क्या करते हैं आप कंपनिम काम करते हैं मेरा नाम सहीद अमध यहीं पर रहते हैं जी कहां पर रहते हैं नू में यहीं रहते हैं यहीं पर रहते हैं क्या करते हैं तो आप आज कहां जा रहे हैं काम पर जा रहे हैं नहीं सर हम घर पर जा रह तो अभी आपको कुछ यहां पर बदला बदला सा नजर आ रहा है दिख रहा है कुछ आप महसूस कर पा रहे हैं कि जो पहले के मुकाबले इस्थिती आप सुझ रही है सर अब देख रहे हैं जब आब आएं तो बजार में क्या है क्या नहीं है हुआ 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 है